हेलो प्यारे बच्चों, फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, जैसे कि आप लोग को मालूम है। सेकंड चैप्टर में आज एंट्री कर रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल एंड capacitance. आज हम लोग देखेंगे इसमें जितने भी objective question हैं, इसके अलावे इन सभी objective question से रिलेटेड जितने भी और objective question बन सकते हैं उन सारे क्वेश्चंस को अभी हम लोग डील करेंगे। अभी हम डील करेंगे, उसको ध्यान से समझते जाना है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, टफ क्वेश्चन नहीं है। जैसा कि आप लोग को ज्ञात है कि CWH Hazaribagh द्वारा या CWH Hazaribagh जो एक मात्र चैनल है जो इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को जो रस्टिक एरियाज में रह रहे हैं या तो फिर सुदूर क्षेत्र में रहते हैं, उसके लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि जितने भी आ, सेट प्रोवाइड किया गया है जैक के द्वारा उसे आप लोगों तक पहुंचाया जाए। और इसमें हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं, हमारी टीम पूरी कोशिश कर रही है कि आप लोग तक वो सारा वीडियो पहुंचे ताकि एग्जामिनेशन नज़दीक है। आप लोग पार्ट बाय पार्ट देखते जाइए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए इन सारे वीडियोज़ को। हम अपने तरफ से कमिटमेंट करते हैं कि इन सारे जितने भी चैप्टर्स हैं उन सभी चैप्टर्स का पार्टिकुलर सभी का टॉपिक वाइज वीडियो बना दिया जाए, जिससे कि आप लोग को समझने में बिल्कुल तैयारी बिल्कुल भी परेशानी नहीं हो। चलिए, my self कमल प्रजापति, और आज हम पुनः स्टार्ट कर रहे हैं इस चैप्टर दूसरे चैप्टर को। और दूसरे चैप्टर के पहले नंबर क्वेश्चन से लेकर के जितने भी objective हैं उन सारे objective ऑब्जेक्टिव्स को हम लोग आज क्लियर करेंगे। उसके बाद फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे सब्जेक्टिव्स पे रिलेटेड सारे प्रॉब्लम्स को। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल एंड capacitance में पहला question, the process in which a region is made free from any electric field is known as. देखिए, इलेक्ट्रिक फील्ड से परे यदि किसी सरफेस को बनाया जाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? क्वेश्चन नहीं है, उसे हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग। जैसे अब कार, आप समझिए, यदि हम लोग कार का उदाहरण लें तो देखिए कार जो है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग किया हुआ रहता है ऊपर से, ये पैसा इसी का लगता है बाबू कार का। ओके, जब भी यदि इस पर थंडरस्टॉर्म हो जाए, यदि वज्रपात हो जाए, आप इसके अंदर में हैं तो आप इस आसानी से शीशा चढ़ा करके आराम से अंदर में बैठे रहिए, आपको किसी भी प्रकार के कोई नुकसान नहीं होगा। ये जो है अंदर वाला भाग, इसको बनाया गया free from electric field, electric field से परे, इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर काम नहीं करता है। तो इसके ऊपर में यदि वज्रपात होता है तो हम लोग जानते हैं कि वज्रपात जो होता है वो कोरोना लेकर के आता है। कोरोना, कौन कोरोना? ये नहीं जो अभी बीता, कोरोना मतलब बंच ऑफ पॉजिटिव चार्जेज। तो ये पॉजिटिव चार्जेज लेकर के आ रहा है। अब इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए नेगेटिव चार्जेज चाहिए भाई। यदि इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए नेगेटिव चार्ज चाहिए तो इसके ऊपर में जैसे ही आएगा तो इसके ऊपर में ऑटोमेटिक पॉजिटिव चार्ज एग्जिस्ट कर जाता है। तो पॉजिटिव पॉजिटिव में क्या होता है? रिपल्सन, प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा है। और रिपल्सन की वजह से क्या होगा कि ये इसको रिपेल करने की कोशिश करेगा और कार के ऊपरी सरफेस से नीचे सारा चार्ज चला जाएगा और ज़मीन में जाकर के समा जाएगा, ठीक है। और अंदर में बैठा हुआ जो भी इंसान है, आप लोग जैसा नमूना भी, वो कुछ नहीं होगा, है ना, बिल्कुल वो लोग स्वस्थ रहेंगे, अच्छे रहेंगे। चलिए, ये चैप्टर, ये क्वेश्चन जो है यहीं से है द प्रोसेस, वह प्रोसेस इन विच जिसमें a region is made from region, region मतलब क्षेत्र, is made free from any electric field is known as. Electric field से परे बनाया जाए उस रीजन को, उस एरिया को हम लोग क्या बोलते हैं। देखिए electrostatic forcing, electrostatic binding, electrostatic shielding, none of these. देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग बोलते हैं, ठीक है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। आई होप समझ में आ गया होगा अच्छे तरीके से। क्वेश्चन नंबर दो, सेकेंड क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, three capacitors each of capacity C are added in series connection, then the equivalent capacitance will be. देखिए ये कैपेसिटर के सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन से क्वेश्चन है। हल्का सा आपको हम समझाने की कोशिश करते हैं। दो तरह का कॉम्बिनेशन होता है, सीरीज और पैरेलल। यदि हम कैपेसिटर को इस प्रकार से जोड़ें, है ना, ऐसे, इसे हम लोग बोलते हैं सीरीज। और यदि हम इसी कैपेसिटर को, इसको मान लें सी वन, इसको माने सी टू, इसको माने सी थ्री, सी थ्री है ये, ठीक। ठीक इसी प्रकार से यदि कैपेसिटर को हम लोग ऐसे जोड़ें, है ना, इस प्रकार से, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हम लोग पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है। इसे हम लोग बोलते हैं क्या, पैरेलल कॉम्बिनेशन। देखिए ये आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन हुआ और ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन होगा। हम पहचानेंगे कैसे कि कौन सीरीज है और कौन पैरेलल है, ठीक है। तो सीरीज और पैरेलल पहचानने का आसान सा तरीका है। आप देखिए यहाँ से यदि सेल से इसको जोड़ेंगे तो यहाँ से करंट निकलेगा और करंट निकलेगा, करंट, करंट बराबर क्या होता है, क्यू बाई टी, है ना, flow of charge by time. ये करंट जो है या चार्ज जो है, वो चार्ज जो इसमें जाएगा वही चार्ज इसमें जाएगा, वही चार्ज इसमें जाएगा। और यदि पोटेंशियल डिफरेंस की बात करें तो इसका पोटेंशियल अलग होगा we one, इसका पोटेंशियल अलग होगा we to, इसका पोटेंशियल अलग होगा क्या, we three. यानी जो डिवाइड हो रहा है आप उसी को जोड़ दीजिए, आपको फॉर्मूला मिल जाएगा। सीरीज की यदि बात करें, देखिए डिवाइड कौन हो रहा है, जो चार्ज इसमें गया वही इसमें गया वही इसमें गया, मतलब चार्ज डिवाइड नहीं हुआ, चार्ज इक्वल है। ठीक इस प्रकार से यदि हम लोग V one, V two, V three की बात करें तो सी वन के लिए V one potential difference create हो गया, सी टू के लिए V two potential difference create हो गया और सी थ्री के लिए V three potential difference create हो गया। तो Capacitance के फॉर्मूला से हम लोग क्या जानते हैं, क्यू बराबर सी वी, क्यू बराबर क्या जानते हैं, सी वी, सी वी, ठीक। हमको निकालना है इक्विवेलेंट, है ना, इक्विवेलेंट कौन डिवाइड हो रहा है, पोटेंशियल। देखिए V one, V two, V three, तो हमको जोड़ना है V one plus V two plus V three, है ना। अब आप ये समझ लीजिए कि इसके अक्रॉस एक, एक हैवी, जिसको हम लोग इक्विवेलेंट बोलेंगे, इक्विवेलेंट यदि पोटेंशियल लगा दें तो Q बराबर होता है सी वी, हमको V चाहिए, V, V equivalent बराबर यहाँ हो जाएगा क्या, Q by सी वन, है ना। यहाँ यदि हम लोग बात करें इस जगह पे, थोड़ी देर के लिए हम इसको इरेज कर देते हैं, ये वाला अभी हम बताएंगे तो फिर से पुनः इसको बनाएंगे, पहले सीरीज वाला आप समझा ली-, समझ जाइए।
ठीक है, ओहो देखिए तो यदि हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो आप देख लीजिए भी इक्विवेलेंट बराबर क्या हो जाएगा, Q Q by C one, यहाँ हो जाएगा आपका क्यू बाई क्यू, यहाँ इक्विवेलेंट हो जाएगा C one plus Q by क्या हो जाएगा C two plus Q by क्या हो जाएगा सी थ्री। देखिए यहाँ से क्यू को यदि कॉमन लेंगे तो ये क्यू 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 सारा कैंसिल हो जाएगा, यानी वन बाई सी इक्विवेलेंट बराबर आया one by C one, one by C one plus one by C two plus one by C three etcetera. यदि इसमें इन आइडेंटिकल कैपेसिटर लगा हुआ रहेगा, आइडेंटिकल, आइडेंटिकल कहने का मतलब हुआ सारा Capacitance, सारा कैपेसिटर का मान इक्वल, तो ये वाला कुछ फॉर्मूला ऐसा हो जाएगा one by C equivalent is equal to one two three four कहाँ तक जाएगा, एन तक जाएगा, यानी एन बाई सी। इसको यदि हम लोग पलट कर लिखेंगे तो सी इक्विवेलेंट is equal to हो जाएगा सी बाई एन। ठीक है, ये आया आपका क्या, यदि सीरीज में कैपेसिटर जुड़ा हुआ रहेगा तब। पैरेलल में क्या हो जाएगा, पैरेलल में जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा। आप पैरेलल को भी हल्का से यहाँ पे समझ लीजिए, यहाँ पे है ना, देखिए ये कैपेसिटर हो गया आपका, ये दूसरा कैपेसिटर हो गया, ये आपका तीसरा कैपेसिटर हो गया। इसको आप पैरेलल में कनेक्ट कीजिए, ये सारा पैरेलल में कनेक्ट हो गया। एक्सटर्नल पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई के लिए ये हो जाएगा आपका C one, C two, C three. यहाँ से आप चार्ज ले जाइए या तो फिर करंट ले जाइएगा, चार्ज के फॉर्म में जाएगा। यहाँ से देखिए जितना भी चार्ज यहाँ जा रहा था क्यू, ये सब बट गया, इसमें गया क्यू वन, इसमें गया क्या क्यू टू, और इसमें कितना गया क्यू थ्री। लेकिन सबका पोटेंशियल डिफरेंस बराबर है। यदि यहाँ से हम यहाँ देखें तो सबका पोटेंशियल क्या है, भी। तो जो बट रहा है उसी को जोड़ना है, है ना। टोटल कितना था क्यू, इसमें कितना गया सी वन में क्यू वन, सी टू में क्यू टू, सी थ्री में क्यू थ्री, है ना। तो आप जोड़ लीजिए सारा, Q equal to Q one plus Q two plus Q three. अच्छा, फॉर्मूला से हम लोग क्या जानते हैं, क्यू इक्विवेलेंट बोलिए या क्यू नेट बोल दीजिए आप। हम जानते हैं क्यू बराबर होता है सी भी, ठीक है। तो क्यू इसके लिए कितना होगा, इसके लिए हो जाएगा आपका, यहाँ देखिए सी और यहाँ हो जाएगा भी, है ना, C V equivalent is equal to, यहाँ पे आप चल जाइए, यहाँ हो जाएगा सी वन भी प्लस यहाँ हो जाएगा सी टू भी प्लस यहाँ हो जाएगा सी थ्री भी। ध्यान से देखिए हर जगह से सी सी कॉमन जा रहा है, हर जगह से। अच्छा पोटेंशियल क्या था यहाँ पे, पोटेंशियल बराबर था, एक मिनट, यहाँ हो जाएगा आपका क्या सी भी, है ना, पोटेंशियल बराबर था तो पोटेंशियल यहाँ से इरेज हो जाएगा, सी इक्विवेलेंट इक्वल टू इतना हो जाएगा। देखिए भी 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 सब जगह से हम लोग कॉमन लेके काट सकते हैं। सी इक्विवेलेंट इक्वल टू हो जाएगा C one plus C two plus क्या सी थ्री। और यदि एन आइडेंटिकल कैपेसिटर जुड़ा हुआ रहेगा किसमें, पैरेलल में, तो ऐसे कंडीशन में इसका वैल्यू कितना हो जाएगा भाई, इसका वैल्यू हो जाएगा, आप देख लीजिए, सी इक्विवेलेंट इक्वल टू हो जाएगा C plus C plus C कहाँ तक जा सकता है, एन तक, यानी सी इक्विवेलेंट इक्वल टू लिख सकते हैं एन सी, ठीक है। ये अब आप यहाँ से क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन यहीं से है आपका क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है, कहता है three capacitors each of capacity C, तीन कैपेसिटर जुड़ा हुआ है और प्रत्येक का कैपेसिटी कैसा है, सी है, are added in series connection, सबको किसमें जोड़ा गया है, सीरीज में। Then the equivalent capacitance will be, तो इक्विवेलेंट capacitance का मान कितना होगा। देखिए सबसे पहले इसको जोड़ा गया है सीरीज में, सीरीज वाला कौन है, ये वाला। सीरीज में क्या है, देखिए सी इक्विवेलेंट बराबर सी बाई एन, है ना, और सारा का वैल्यू कितना हुआ है, सी, यानी सारा एक आइडेंटिकल है, जोड़ा गया कितना है, एक दो तीन, तो हम यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला लगा दें, सी इक्विवेलेंट इक्वल टू हो जाएगा आपका कितना, सी बाई एन। तो सी का वैल्यू कितना है, थ्री, है ना, सी का वैल्यू कितना है, सी, सी लिया गया है, सी, इसको आप सी होगा यहाँ पे, है ना, यहाँ हो जाएगा सी, और कितना एन, एन मतलब number of capacitance, number of capacitor कितना है, एक दो तीन, तो आप यहाँ थ्री बैठा दीजिए, ऑप्शन मिलाइए, ऑप्शन में थ्री सी नहीं, ये नहीं होगा। दूसरा है B, three by C, three by C नहीं, ये भी नहीं होगा, सी बाई थ्री, हाँ सी बाई थ्री ये हो जाएगा, है ना, option number third, question number दो का ऑप्शन नंबर थर्ड ऑप्शन सही होगा। ओके, चलिए I hope कि ये समझ में आ गया होगा अच्छे तरीके से। ये क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में सब्जेक्टिव के तौर पर तीन नंबर में भी पूछा जाता है, इसलिए इसको एक बार पुनः अपने से बनाने की कोशिश कीजिएगा ताकि आपको ये बनाने के लिए अच्छे तरीके से आ जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number third, question number third, question number third में क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, if a hollow spherical conductor be charged positively then the electric potential inside it will be. यदि एक हॉलो स्फेरिकल कंडक्टर को हम लोग चार्ज करते हैं, कैसा, पॉजिटिवली, then तब the electric potential inside it, तब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान इनसाइड it मतलब इसके अंदर में कितना होगा, है ना। थर्ड का zero, positive and uniform, positive and non uniform, negative and uniform, है ना। ये हॉलो स्फेरिकल कंडक्टर की बात करता है, हॉलो स्फेरिकल कंडक्टर की बात करता है, इसका मतलब है कि पॉजिटिव होगा और यूनिफॉर्म होगा, है ना, और कोई कंडीशन नहीं बनता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है the formula for electrostatics potential is, very simple question है ना, ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे क्या लिखता है, फॉर्मूला इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होगा। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल को भी से नोटिस करते हैं और वी बराबर होता है डब्ल्यू बाई क्यू, है ना, सिंपल सी कहानी। तो V बराबर डब्ल्यू बाई क्यू, डब्ल्यू क्या है वर्क डन और क्यू क्या है चार्ज। अब ढूंढ लीजिए इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल सब जगह लिखा हुआ, चलिए ठीक है, इधर वर्क डन ढूंढिए, वर्क डन लिखा हुआ है, वर्क डन है, वर्क डन है, वर्क डन है, ठीक है। बटा चार्ज होगा, यहाँ गुना में चार्ज लिखा हुआ ये नहीं होगा, बटा में चार्ज लिखा हुआ ये हो सकता है, प्लस में है नहीं होगा, माइनस में है नहीं होगा, मतलब ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया। Question number five, question number five, ओ क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है the work done in moving a unit positive test charge over a closed path in an electric field is. Electric field के ऊपर में यदि एक चार्ज मूव कर रहा है तो उसका नेट वर्क डन का मान कितना होगा। वर्क डन, वर्क डन बराबर क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, है ना, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। कहाँ पे मूव कर रहा है, पॉजिटिव टेस्ट चार्ज मूव कर रहा है, किसके ऊपर में, over a close path, close path. अब सोचिए यदि ये, ये, ये है आपका सरफेस, ये क्लोज पाथ में यहाँ से चलना स्टार्ट किया, यहाँ से वापस चल करके यहीं आ गया, इसका मतलब है डिस्प्लेसमेंट का मान कितना हो गया, जीरो। इसका मतलब है कि वर्क डन बराबर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया, यानी वर्क डन का मान कितना हो जाएगा, जीरो। इसमें आप ढूंढ लीजिए option, always one, infinite, zero, negative नहीं, हमेशा जीरो। ठीक है, option number C correct. Question number six, question number six क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, छठा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, the electrostatic potential on the perpendicular bisector due to an electric dipole is. अच्छा, the electrostatic potential on a perpendicular bisector, electrostatic potential का मान सबसे पहले कितना होता है डायपोल की वजह से, आप ये पहले जानिए, है ना। तो एनी पॉइंट पर या जनरल पॉइंट पर यदि हम लोग बात करें, भी, भी इक्वल टू होता है one by four pi epsilon naught, uh, P cos theta divide by x, x, x square plus L square cos square theta, ये, ये फॉर्मूला होता है, है ना, ये जनरल। अब इसमें से कहाँ पूछता है, electrostatic potential on the perpendicular bisector, है ना, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर पूछता है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब कि इक्वेटोरियल लाइन, इक्वेटोरियल लाइन में बाइसेक्टर की बात करता है तो बाइसेक्टर में एंगल का मान कितना होगा भाई, थीटा का मान हो जाएगा आपका 90 डिग्री।
आप इस फॉर्मूला में देख लीजिए, V equal to है one by four pi epsilon naught P cos theta, cos theta का मान है 90, कॉस 90 का मान हो जाएगा जीरो, यानी ओवरऑल हो जाएगा जीरो, यानी इसमें ऑप्शन में कहीं जीरो है तो वही ऑप्शन होगा। ऑप्शन ए में जीरो दिख रहा है, यही ऑप्शन होगा, एक नहीं हो सकता, इन्फाइनाइट नहीं होगा, नेगेटिव भी नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, a surface that has the same electrostatic potential at every point on it is known as। किसी सरफेस के प्रत्येक बिंदु पर पोटेंशियल का मान यदि बराबर हो तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे? किसी सरफेस के प्रत्येक बिंदु पर यदि पोटेंशियल का मान हो बराबर तो वैसे कंडीशन में उसको बोलते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस, है ना, इक्विपोटेंशियल सरफेस। तो आप देख लीजिए यहाँ पे कहीं पे लिखा हुआ होगा आपके ऑप्शन में इक्विपोटेंशियल सरफेस, तो वही ऑप्शन होगा। A surface that has the same electrostatic potential, same, है ना, यही ध्यान में रखना है, सेम, तो उसको बोलते हैं इक्वल पोटेंशियल सरफेस ना, सेम पोटेंशियल सरफेस नहीं, इक्वी मैग्नीट्यूड सरफेस नहीं, इक्वी पोटेंशियल सरफेस, हाँ ये ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट, चलिए question number eight, question number eight क्या है? डायलेक्ट्रिक्स आर, डायलेक्ट्रिक्स क्या होता है? Conducting substances, non conducting substances, semi conducting substances, none of the option. देखिए डायलेक्ट्रिक्स हमेशा नॉन कंडक्टिंग होता है, है ना, डायलेक्ट्रिक्स हमेशा नॉन कंडक्टिंग होता है। डायलेक्ट्रिक मटेरियल मतलब वही पेपर, पेपर हो गया आपका, आप बोल सकते हैं कि लकड़ी का बुरादा हो गया, है ना, ये सभी डायलेक्ट्रिक्स मटेरियल्स होते हैं, सबका अलग अलग वैल्यू होता है, है ना। माइका हो गया, माइका, माइका मतलब अबरख, है ना, अबरख। देखो नॉन कंडक्टिंग सबस्टांस आयरन, आयरन जो होता है ना, आयरन, आयरन उसके ऊपर में देखिएगा उसका कॉइल जो बना हुआ रहता है वो माइका का बना हुआ रहता है, माइका मतलब अबरख का। हम लोग इलेक्ट्रिसिटी देते हैं, ये नॉन कंडक्टिंग होता है, इलेक्ट्रिसिटी अंदर आने नहीं देता है, है ना। ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर देता है हीट एनर्जी में, और यही हीट एनर्जी से हम लोग, यही हीट एनर्जी का इस्तेमाल करके हम लोग आयरन वगैरह करते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, question number nine, the electric potential inside a conducting sphere, electric potential का मान कंडक्टिंग स्फीयर के अंदर कितना होगा, ठीक है।
कहाँ गया? The electric potential inside a conducting sphere, conducting sphere के अंदर में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, electric potential ना, हाँ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान कितना होगा? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान देख लीजिए, जीरो। पोटेंशियल की बात करते हैं, पोटेंशियल कभी भी इनसाइड कभी नहीं होगा, जीरो, है ना। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान इनसाइड कंडक्टिंग स्फीयर में, अंदर में, ये मान लिया जाए कंडक्टिंग स्फीयर है, इसके अंदर में पोटेंशियल का मान जीरो नहीं होगा, है ना, यानी पहला ऑप्शन नहीं होगा। Increase from centre to the surface, surface से सेंटर की ओर बढ़ता है, नहीं, पोटेंशियल के केस में तो नहीं होगा ऐसा, इलेक्ट्रिक फील्ड के केस में ऐसा होता था। डिक्रीज फ्रॉम सेंटर नहीं, ये तो जस्ट अपोजिट है, ये भी पॉसिबल नहीं है। Remain the constant from centre to the surface, हाँ है ना, सेंटर से सरफेस तक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल का मान हमेशा और हमेशा कांस्टेंट रहेगा, नियत रहेगा, परिवर्तन नहीं होगा, है ना, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Question number nine complete. Question number ten देखिए, question number ten, question number ten क्या है? The capacity of the parallel plate capacitor increase when, अच्छा क्या है? The capacity of the parallel plate capacitor increase when area of the plate is decrease, area of the plate is increased, distance between the plates increase, none of the option. अच्छा, सबसे पहले इसका पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का क्या होता है फॉर्मूला, उसको पहले आप जानिए। ये होता है सी, सी स्केल टू होता है A epsilon naught by D, है ना। किसके बारे में बात करता है? कैपेसिटी के बारे में। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर किसके बारे में क्या कहता है ये? इंक्रीज, इंक्रीज, है ना, इंक्रीज करता है। इंक्रीज कब करेगा? देखिए ये तो कांस्टेंट है, है ना, यदि सेपरेशन घटेगा तब ये इंक्रीज करेगा, या एरिया का मान बढ़ेगा तब ये इंक्रीज करेगा। आप दोनों ऑप्शन में ढूंढ लीजिए। Area of the plate is decrease, area of the plate को इसको बढ़ाना पड़ेगा भाई, तब इंक्रीज करेगा। यहाँ डिक्रीज की बात करता है, इसका मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन देख लीजिए, area of the plate is increase, area of the plate increase करने से Capacitance बढ़ जाएगा, हाँ ये हो सकता है। Distance between the plate increase, distance between the plate इसको इंक्रीज करेंगे मतलब ये प्लेट को दूरी बढ़ा देंगे तो Capacitance का मान घट जाएगा, ये भी नहीं होगा। नन ऑफ ऑप्शन, ये तो होगा ही नहीं, मतलब कि इसका मतलब है कि option number B correct option है इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन का। Question number ten complete. Question number eleven देखिए, question number eleven, question number eleven, a positively charged particle is released from rest in an uniform electric field, the electric potential energy of the charge, electric potential energy के चार्ज का कितना होगा यदि इलेक्ट्रिक फील्ड में उसे रेस्ट से छोड़ दिया जाए, है ना। तो रेस्ट से यदि छोड़ दिया जाएगा तो उसका वो कैसा होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए कहता है कि positively charge particle is released from rest, इसको रेस्ट से छोड़ दिया जाए in uniform electric field, uniform electric field में तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी का मान कितना होगा चार्ज का। Remain a constant because the electric field is uniform, है ना। दूसरा है increase increase because the charge moves along the electric field, ना decrease the decreases because the charge moves along the electric field, decrease decreases because the charge moves opposite to the electric field. नहीं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा इसका, है ना। यदि किसी भी पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को हम लोग रेस्ट से इलेक्ट्रिक फील्ड में छोड़ देते हैं तो उसका क्या होगा, वो डिक्रीज करेगा, है ना। क्यों? क्योंकि चार्ज मूव करता है हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में, है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड को और वो मूव करता है, इसकी वजह से ये ऑप्शन मोस्ट अप्रोप्रिएट है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 11, ए, क्वेश्चन नंबर 11 कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, 12, हाँ, equipotentials, equipotentials at a great distance from a collection of charges whose total sum is not zero or approximately। अच्छा देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा ट्विस्ट किया है, इस क्वेश्चन को आपको समझना पड़ेगा, है ना। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए क्या कहता है, equipotentials at a great distance from a collection of charges whose total sum is not zero, total sum is not zero, जो किसके बराबर होगा लगभग। देखिए प्लेन्स की यदि बात करें, इलिप्स, इलिप्स की बात करें या तो पैराबोलिज की बात करें, है ना। इलिप्स कैसे होता है, देखिए ऐसे होता है इलिप्स। पाराबोला कैसे होता है, पाराबोला ऐसे होता है, है ना। प्लेन कैसे होता है, प्लेन आपका ऐसे होता है। स्फीयर के तो कैसा होता है, ऐसा। ग्रिड डिस्टेंस किसमें देख रहा है, देखिए इसमें ये ज़्यादा है, ये कम है। इसमें आप देखिए डिस्टेंस अप्रोप्रिएट नहीं है, प्लेन की बात नहीं हो सका प्लेन, इसका मतलब है कि स्फीयर इसका सही ऑप्शन होना चाहिए, है ना। ऑप्शन नंबर ए, 12 का option number A. Question number 13 देखिए, क्वेश्चन नंबर 13, हाँ चलिए क्या है question number 13। A conductor with a positive charge, एक कंडक्टर पॉजिटिव चार्ज के साथ is always at positive potential, is always at zero potential, is always at negative potential, may be at positive, zero और नेगेटिव। एक कंडक्टर पॉजिटिव चार्ज के साथ क्या कंडीशन बना सकता है? तो एक कंडक्टर पॉजिटिव चार्ज के साथ ये तीनों कंडीशन बना सकता है, ये पॉजिटिव भी हो सकता है, ये जीरो भी हो सकता है और ये नेगेटिव भी हो सकता है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी सही होगा, है ना। ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 13 में। Question number 14, which of the following options is correct? कौन ऑप्शन सही है in a region of constant potential? Constant potential में पहला क्या कहता है, the electric field is uniform, the electric field is zero, there can be charge inside the region, the electric field cell necessary charge if a charge is placed outside the region. अच्छा देखिए क्वेश्चन है, which of the following option is correct in a region of constant potential. देखिए हिंदी में देखिए थोड़ा सा इसको, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है एक समान वैद्युत विभव के क्षेत्र में? एक समान वैद्युत विभव के क्षेत्र में कौन? वैद्युत क्षेत्र एक समान है, वैद्युत क्षेत्र शून्य है, क्षेत्र के अंदर आवेश हो सकता है, यदि आवेश क्षेत्र के बाहर रखा जाता है तो वैद्युत क्षेत्र आवश्यक, आवश्यक रूप से बदल जाता है। देखिए ये आपका इक्विपोटेंशियल सरफेस के प्रॉपर्टी से है। ये क्वेश्चन क्या कहता है प्रॉपर्टी में, देखिए इक्विपोटेंशियल सरफेस में पोटेंशियल बराबर क्या होता है, पोटेंशियल बराबर होता है वर्क डन बाई क्यू, होता है ना, वर्क डन बाई क्यू। अब यदि हम लोग वर्क डन की बात करें, वर्क डन की, तो work done is equal to हो जाएगा वी क्यू, है ना। और यदि हम लोग स्मॉल स्केल पर बात करें, डी डब्ल्यू वर्क डन का स्मॉल भाग, तो ये हो जाएगा डी वी, मतलब चेंज इन पोटेंशियल। तो डी डब्ल्यू इजकल टू हो जाएगा आपका डी वी, मतलब चेंज इन पोटेंशियल, मतलब वी बी फाइनल। यदि हम लोग बात करें, एक सरफेस है, यहाँ ए है, है ना, ए पोटेंशियल है, यहाँ भी बी पोटेंशियल है, और वी ए यदि भी के बी के बराबर है तो हम लोग लिख सकते हैं V B minus V A, V B minus V A, और ये लिख सकते हैं क्या, क्यू। यदि ये दोनों आपस में बराबर है तो ये वाला वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो, यानी डी डब्ल्यू इजकल टू हो जाएगा आपका जीरो। तो हम कह सकते हैं कि वैद्युत क्षेत्र शून्य है, मतलब जीरो है, तब ये पॉसिबल है। तो इस ऑप्शन, अ, इस क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, option number B, the electric field is zero, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड का मान जीरो होगा क्योंकि वर्क डन का मान जीरो है, है ना, वर्क डन का मान जीरो है। Okay, question number 14 complete, 15 देखिए, क्वेश्चन नंबर 15, 64 drops each having the capacity C and potential V are combined to form a big drop. 64 छोटे छोटे ड्रॉप को मिला करके एक बिग ड्रॉप बनाया गया, बड़ा ड्रॉप बनाया गया, है ना। तो क्या कहता है, यदि Capacitance सी हो, यदि Capacitance का मान कितना हो, सी हो, 64 ड्रॉप है, प्रत्येक का कैपेसिटी कितना है, सी, है ना, and potential V are combined to form a big drop, इन सभी को कंबाइन करके एक बिग ड्रॉप बनाया गया, बड़ा ड्रॉप बनाया गया। If the charge on the small drop is Q, यदि स्मॉल ड्रॉप पर चार्ज दे दिया गया कितना, क्यू, Then the charge on the big drop will be. देखिए छोटे छोटे ड्रॉप, छोटे छोटे ड्रॉप कितने हैं, चौसठ, सिक्सटी फोर। इसको दिया गया है प्रत्येक को, क्या कहता है प्रत्येक को ना, देखिए if the charge on the small drop is Q, small drop के पास चार्ज कितना दिया गया है क्यू, है ना, तो एक को क्यू दिया गया मतलब दूसरे को भी क्यू दिया गया इस तरीके से, और इन सभी को मिला करके एक बड़ा ड्रॉप बना दिया गया, है ना। तो आपसे क्या पूछा जा रहा है, then the charge on the big drop will be, तो चार्ज बड़े ड्रॉप पर कितना होगा, बड़े ड्रॉप पर, तो एक ड्रॉप पर एक क्यू होगा, दूसरे का ड्रॉप पर टू क्यू होगा, तीसरे का ड्रॉप पर थ्री क्यू होगा, इसी तरह से लेकर के चौसठ ड्रॉप हैं, है ना, सिक्सटी फोर ड्रॉप्स हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं सिक्सटी फोर क्यू होना चाहिए, होगा ना, ठीक है। चलिए ऑप्शन देखिए, टू क्यू ना, बी फोर क्यू नहीं, सी सिक्सटीन क्यू नहीं, सिक्सटी फोर क्यू, हाँ ये मोस्ट अप्रोप्रिएट क्वेश्चन है, यही ऑप्शन का ऑप्शन होगा, है ना, correct option. Question number sixteen देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, I hope कि आपको बढ़िया से समझ में आ रहा होगा, है ना। इसको एक बार देख लीजिएगा अच्छे तरीके से, सारा क्वेश्चन मेमोराइज हो जाएगा आपको। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, in a region of constant potential, constant potential के रीजन में the electric field is uniform, electric field uniform होगा, the electric field is zero, there can be no charge inside the region, inside the region, है ना, इनसाइड the region charge का मान जीरो होगा, both B and C are correct, the electric field is uniform, region of constant potential. अच्छा, कांस्टेंट पोटेंशियल की यदि बात करता है, है ना, तो कांस्टेंट पोटेंशियल की यदि बात करेगा तो कांस्टेंट पोटेंशियल में इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म नहीं होगा, है ना। इसके बारे में the electric field is zero, हाँ, there can be no charge inside the region, है ना, इसके रीजन के अंदर चार्ज नहीं होगा, there can be no charge inside the region, हाँ ये भी पॉसिबल है, both B and C are correct, both B and C are correct, ये दोनों ऑप्शन सही लग रहा है। एक बार देखें ऑप्शन क्या दिया है। निरंतर वैद्युत विभव के क्षेत्र में विद्युत क्षेत्र एक समान है, विद्युत क्षेत्र शून्य है, क्षेत्र के अंदर कोई आवेश नहीं हो सकता है। विद्युत क्षेत्र शून्य है और क्षेत्र के अंदर कोई आवेश नहीं हो सकता, ये दोनों एक ही चीज हुआ है, है ना, ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होना। इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर डी ही ऑप्शन सही होगा, सही है, ठीक है, है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कंप्लीट हो गया है। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हाँ ये क्वेश्चन अच्छा है, है ना, ये क्वेश्चन अच्छा है। देखिए क्वेश्चन क्या है, dielectric constant for a metal is, metal के मेटल के लिए डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान कितना होता है, ठीक है, मेटल के लिए कहता है जीरो, इनफाइनाइट, वन और टेन। डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान मेटल के लिए पूछता है, मेटल के लिए, तो मेटल के लिए डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान हमेशा इनफाइनाइट होता है। अब एक दो और जान लीजिए, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के का मान यदि हम लोग बात करें हैं मेटल का, तो मेटल का तो यहाँ इन्फाइनाइट पता चल गया। यदि हम लोग माइका की बात करें, है ना, माइका, माइका मतलब अभ्रक, इसका होता है सिक्स, है ना। यदि हम लोग बात करें वाटर, वाटर तो वाटर का कितना होता है, वाटर का होता है एट्टी वन, एट्टी वन या एट्टी, ये दिया हुआ रहेगा आपके क्वेश्चन में। और एयर का कितना होता है, एयर का होता है वन, ये sorry zero point zero zero one, है ना। एयर और वैक्यूम का लगभग बराबर होता है, यही अप्रोक्स होगा, ठीक है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, dielectric constant for metal. Metal का डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान हमेशा कितना होगा, इनफाइनाइट होगा, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन, थोड़ा सा इसको ऊपर करते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है। Question number eighteen, a dielectric slab is introduced between the plates of a parallel plate charge capacitor, which one of the following quantities will not change? एक डायलेक्ट्रिक स्लैब है जिसको इंट्रोड्यूस किया गया है प्लेट्स के बीच में, प्लेट्स कैसा है, पैरेलल है, है ना। Which one of the following quantities will not change, कौन इनमें से चेंज नहीं करेगा। सबसे पहले आप ये जान लीजिए पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का Capacitance होगा सी बराबर A epsilon naught by D, है ना। अब इसके अंदर में क्या डाला जाए कि ये चेंज नहीं करेगा। The charge on the plate, the charge on the capacitor, the electric field between the plates of the capacitor, C the energy store in the capacitor, है ना, the potential difference between the plates, the dielectric slab introduce. अच्छा देखिए डायलेक्ट्रिक स्लैब को इसके अंदर में डाल दिया जाएगा। देखिए ये पैरेलल प्लेट है, इसके अंदर में डायलेक्ट्रिक स्लैब को डालिए, इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान के मान लीजिए, तो ये सी का मान हो जाएगा कितना, A epsilon naught by D, और ये हो जाएगा आपका के टाइम्स बड़ा हो जाएगा, मतलब के टाइम्स का मान बढ़ जाएगा, Capacitance का मान के टाइम्स बढ़ जाएगा। तो आप इसमें से ढूंढ लीजिए कि इसमें से कौन चेंज नहीं करेगा। देखिए ये प्लेट है, ये भी प्लेट है, इस पर जितना चार्ज था इंडक्शन की वजह से इस पर भी उतना ही चार्ज गया होगा। इसका मतलब कि चार्ज इनवेरिएबल है, है ना, चार्ज वेरी नहीं करेगा, चार्ज का मान इक्वल रहेगा, बराबर रहेगा। तो आप इसमें ढूंढ लीजिए the charge on the capacitor, हाँ ये हो सकता है। The electric field between the plates of the capacitor, capacitor के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज कर देंगे तो चेंज हो जाएगा, है ना, ये ऑप्शन नहीं होगा। The energy store in the capacitor, नहीं, एनर्जी स्टोर भी डिपेंड करता है, है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड पर। The potential difference between the plates, potential difference यदि बढ़ाएंगे घटाएंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मान घटेगा बढ़ेगा। कौन सा फॉर्मूला से देखिए, इसका एक रिलेशन होता है ई बराबर माइनस डी वी बाई क्या, डी आर।
है ना। ई क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड। वी क्या है? Electric potential, है ना। आर क्या है? सेपरेशन, ठीक है। ये इसका, ये इसका एक रिलेशन है। इस रिलेशन के सहारे हम लोग पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का वैल्यू, सिलेंड्रिकल प्लेट कैपेसिटर का वैल्यू और हम लोग बोल सकते हैं स्फेरिकल प्लेट कैपेसिटर का वैल्यू हम लोग निकालते हैं capacitance के फॉर्म में, इसका इस्तेमाल करके। और ये मोस्ट इंपोर्टेंट फॉर्मूला भी है। तो इस ऑप्शन, ए, इस क्वेश्चन का पार्टिकुलर ऑप्शन कौन सा होगा? The charge on the capacitor, यही ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 19, देखिए क्वेश्चन नंबर 19 क्या है। क्वेश्चन नंबर 19, the capacitance of a parallel plate capacitor depends upon, हाँ, capacitance of parallel plate capacitor, parallel plate capacitor का capacitance किस पर डिपेंड करता है, है ना। तो capacitance की बात करता है तो फिर से आप यहीं आ जाइए, सी बराबर A epsilon naught by D. देखिए इस फॉर्मूला से कई क्वेश्चंस हैं, है ना। और ये capacitance, अ, निकालना with dielectric slab and without dielectric slab, ये दोनों इंपॉर्टेंट्स हैं, ठीक है। तो देखिए the capacitance of a parallel plate capacitor depends upon, किस पर डिपेंड करता है? तो एरिया पर डिपेंड करता है और इसके सेपरेशन पर डिपेंड करता है। आप यहाँ पे देख लीजिए कौन सा ऑप्शन है, thickness of the plate, mass of the plate, density of the plate, area of the plate. यहाँ स्पष्ट दिख रहा है एरिया, इसका मतलब है एरिया पर डिपेंड करता है। इसके बीच का डी यदि दिया हुआ रहता, मतलब कि सेपरेशन ऑफ the plate, तो इस पर भी डिपेंड करता। हाँ, इसके बीच में थिकनेस डाल दिया जाए, कुछ अनदर डायलेक्ट्रिक मटेरियल को डाल दिया जाए, तब पर भी डिपेंड करेगा। लेकिन यदि हम केवल फॉर्मूले की बात करें और क्वेश्चन यहीं से है, तो सी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ए, यानी एरिया का मान बढ़ाएँगे तो capacitance का मान बढ़ेगा, एरिया का मान घटाएँगे तो capacitance का मान घट जाएगा, ठीक है। यानी इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number D. Question number 20, question number 20, इसके बाद एक या दो क्वेश्चन और होगा।